हिमाचल प्रदेश मेडिकल एसोसेशन की ओर से आज प्रदेश भर में अपनी मांगो को लेकर शांति पूर्ण प्रदेशन किया जा रहा है इसी कड़ी में कुलू जिला शेत्रिय अस्पताल के परिसर में भी डोक्टरों ने काले बिल्ले लगा कर विरूद जताया इस दोरान दरजुन डोक्टर्स ने सरकार से विभिन मांगो को जल्द पूरा करने का अग रहे किया बता देए कि NPA DPC डेरेक्टर्स और प्रिंस्पिलों को शक्तिया नहीं देने और डोक्टरों को प्रमोशन ना मिलने के कारण डोक्टर्स विरूद जता रहे है उनका कहना है कि जून 2023 में सरकार ने मांगे मानी थी लेकिन नोटिफिकेशन जारी नहीं की ऐसे में अब डोक्टर्स ने सरकार को चिताया कि उनकी मांगों पर गौर नहीं किया गया तो आने वाले समय में डोक्टर्स पैंडाउन स्ट्राइक अनिशित करीन हारताल कर प्रदेश भर में अंदुरन करेंगी हमारी कोई नहीं मांग नहीं है आपको यादी होगा 2023 में जून महिने में हमारी मीटिंग होई थी सरकार के साथ जिसमें मारे मांगें बिशेश कर एंपीए को जो है वुरू हमारे से निकार देना कर एशोर करेशिन स्कीम से भी अमारे को बंचित करना टाइम से प्रमोशन ना मिलना ओफिसर्स को यहीं मुख्य मांगें हैं हमारी जो जून तो अजयते ही में वैसे तो मान ली गई थी परन्तु किस कारण हम कह नहीं सकते वो दुबारा से वैसे ही नोटिफिकेशन आ रही है और जो हमारी प्रमोशन थी उनका भी डीपीसी डेगलर्ली होनी चे थी वो डीपीसी भी नहीं हो पा रही है इसलिए हमारे जो डिरेक्टर्स और सारी पोस्टें जो हो फिल अपनी हो रही है जी टाइम से वीम्बुजन बन रहे हैं इसके асलवा जो हमारे डरेक्टरस और प्रिंसिफल बगहारा हैं जो जितने ही हमारे अमेस्तिरेंट हैं था उनके पास नहीं हैं, उनके लिए हमारी डिमांड थी, सरकार ने अलांकि मान हाद था पर प्ता हैं अभी तक वह इंफिमेंट नहीं हुई हैं, उन्हीं बातों को लेकर हम दोबारा से बलाकлена非र करके बिय वारा से पने जिताएंगे, अलांकि अभी तो हमारे स्टेट पॉटी ने ये डिसाइड किया है कि हम किसी तरह से पॉब्लिक सर्विसिज को किसी भी परकार से हम पर नहीं करेंगे एमरिजन्सी हो चाहे रूटीन हो परन्तो हम रोध अपना कांटिनू जिताते रहेंगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टेग्राम पेज हिमाचल.केस्री